नमस्कार। सिंह राशि के जातकों के लिए सितंबर 2020 का मासिक राशिफल किस तरह की फल सूचनाएं लेकर आ रहा है, इसकी संपूर्ण चर्चा वृतांत लेकर हम आप सभी के सम्मुख यहाँ हाजिर और उपस्थित हैं। सर्वप्रथम ग्रह गोचरीय व्यवस्थाओं का अध्ययन और उसके बाद प्रत्येक भाव से जुड़ी हुई क्षेत्र विशेष की चर्चाएं भी हम यहाँ आपके सामने रखेंगे। 24 जनवरी 2020 वो तारीख थी जब शनिदेव मकरस्थ प्रवेश किए और वहीं चलायमान रहे। ये इस वर्ष की शुरुआत की एक महत्वपूर्ण तारीख। तो वहीं 23 सितंबर 2020, 23 ऑफ सितंबर 2020 वो तारीख रहेगी जब राहु और केतु अपने राशि संचरण को परिवर्तित कर जाएंगे। हमेशा वक्री चलने वाले ग्रह और जो ग्रह छायावादी है, अंतर चेतनाओं को प्रभावित करने वाले होते हैं। कई बार ऐसे बोध की स्थितियों के भीतर लेकर जाते हैं जो अलग तरह के रिएक्शंस को लेकर आने वाली होती है। तो जब ऐसे ग्रह मिथुन और धनु से निकलकर वृषभ और वृश्चिक में प्रवेश करेंगे तो हमारे लिए फल सूचनाओं को जानना अति महत्वपूर्ण हो जाता है। यहाँ आप पाएंगे कि सूर्यदेव सिंह राशि स्थान में ही, जो इनका स्वराशि स्थान है, यहाँ 16 सितंबर तक विराजमान रहेंगे और उसके बाद सेकंड हाउस में प्रवेश कर जाएंगे। बुध यही मूल त्रिकोणस्थ स्थितियों में 22 सितंबर तक चलेंगे। कुछ दिनों के लिए यहाँ सूर्य और बुध का बुधादित्य भी बनेगा। हमने इस बार चंद्रमा की स्थितियों को परिवर्तित करके दिखाया है दो दिनों के लिए, जो 16 और 17 सितंबर तक का समय अंतराल है, यानी कि ये जो दो दिन है, यहाँ पर पराक्रम भाव में चंद्रमा विराजमान रहेंगे। व्यक्तिगत पराक्रम और भाग्य के जो तीव्रगामी संकेत मन के भीतर आते हैं उनको भी आपको जांचना परखना यहाँ पर होगा। ये एक तथ्यात्मक स्थिति। तो वहीं पंचम भाव में बृहस्पति और केतु की ध्वज नामक युति संगत स्थितियां जो बनी हुई है, 23 सितंबर को अलग अलग हो जाएगी। केतु वृश्चिक में, जो कि द्वितीय केंद्र है, प्रवेश कर जाएंगे। तो वहीं देव गुरु बृहस्पति यहाँ 13 सितंबर को मार्गी हो चुके होंगे। शनिदेव षष्ठ भाव में ही 29 सितंबर को मार्गी हो जाएंगे। तो वहीं मंगल 9 सितंबर को स्वराशि स्थान में चलायमान होते हुए ही वक्री हो चुके होंगे और इस माह के पूरे ही अंतराल में वक्र गति चलेंगे। राहु भी अपनी स्थितियों को परिवर्तित करके कर्म भाव के भीतर, जहां ऐसे ग्रह पुण्य फलों का उदय करने वाले हो जाते हैं, वहां से वक्रगत चलते हुए वृषभ में प्रवेश कर जाएंगे। 27 सितंबर तक आपके लिए लक्षाधिपति योग बना हुआ है। धन भाव जो कि द्रव्य भाव है, वहां बुध मूल त्रिकोणस्थ और वहीं पे शुक्र की स्थितियां भी लक्षाधिपति बनाते हुए कर्मेश होकर व्यय के भीतर विराजमान। तो ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण स्थिति आपके लिए रहने वाली है। अब शुरुआत करते हैं प्रथम भाव के साथ में। सूर्यदेव आपके राशि भाव के भीतर ही विराजमान है। इसी वजह से जो आत्मविश्वास है उससे लबरेज होकर अपने निर्णय के ऊपर तटस्थ होकर और पूरा विश्वास करके जिस ताकत के साथ में चलना होता है, वो भी यहाँ पर आपके लिए बनी रहेगी। कोई भी दिक्कत और परेशानी नहीं है। नौकरी पेशा जीवन में आप किसी प्रोफाइल चेंज की ओर जाना चाहते हैं, जॉब के अंदर अगर आप किसी मेजर चेंज की तरफ जाना चाहते हैं, यानी कि एक ऑर्गेनाइजेशन से निकलकर दूसरे ऑर्गेनाइजेशन की तरफ जाने की आपकी हसरत है, तो वो यहाँ पर पूर्ण हो सकती है। किसी भी इंटरव्यू की तरफ आप जा रहे हैं या महत्वपूर्ण ओहदे के व्यक्ति के साथ में आपकी मुलाकात है, पुराना अनुभव, विश्वास की झलक और अपनी बात के ऊपर अड़िग रहने की ताकत आपके वो सार्वभौमिक गुण हैं जो इस महीने 16 सितंबर लगभग लगभग पहले पखवाड़े से एक दिन ज्यादा सपोर्टिव अप्रोच आपके लिए बनाकर रखेंगे। व्यापारिक जीवन में भी एकल बूते कोई भी निर्णय आपको लेना है। लंबे समय से हम लोगों की सलाह के साथ में चल रहे थे और हर एक सलाह नकारात्मकता की तरफ लेकर आ रही थी, वहां पर भी इंडिकेशंस में आपके लिए एक पॉजिटिव अप्रोच बनी रहेगी। इस बात को एक मूल मंत्र की तरह अपने साथ में लेकर चलिएगा। दूसरे आधार पर यह भी गौर करने की आवश्यकताएं यहां हमारे लिए बनी हुई है कि अगर हम गृहस्थ को अपने व्यापारिक जीवन में जोड़ना चाह रहे हैं तब भी इस समय अंतराल को स्वयं के लिए बेहद सकारात्मक मानकर आपको चलना चाहिए। ये एक प्रवृत्ति तो वहीं सेकंड हाउस में बुध की स्थितियां मूल त्रिकोणस्थ है, तो इसी वजह से मूल त्रिकोणस्थ बुध जो फाइनेंशियल गेन आपको मिलना चाहिए, भले ही व्यापारिक जीवन हो गया या फिर नौकरी पेशा जीवन, एक गेनफुल अप्रोच बनी रहेगी। खर्चे होंगे किंतु खर्चों के साथ में ही धनागमन की संभावनाएं भी ज्यादा है। अब प्रश्न यहाँ पर यह उठ सकता है कि हम खर्चों की बात सेकंड हाउस के साथ में कैसे कर रहे हैं। ये तो धन भाव है, लिक्विडिटी की पोजीशन है, किंतु लिक्विडिटी जब भी रोटेशन की ओर जाती है तो वो आपके लिए वृद्धि के संकेत लेकर आती है। इस माह कुछ ऐसे इन्वेस्टमेंट्स, इस माह कुछ ऐसे एक्सपेंसेस निकल कर आएंगे जो ऑन दी अदर वे एक तरह से एक अलग स्तर के साथ में आपको फाइनेंशियल गेन देने वाले रहेंगे। ये एक बात है। वाणी में 2 से 22 सितंबर तक आपके लिए एक कॉन्फिडेंट अप्रोच बनी हुई है। इस कॉन्फिडेंट अप्रोच का अर्थ यह है कि अगर आप मार्केटिंग संबंधी कामकाज के साथ में, एंकर संबंधी किसी भी कार्य विशेष क्षेत्र के साथ में, लेक्चररशिप या फिर ऑनलाइन आपको बारंबार एक संवाद स्थापित करना होता है, ऐसे सारे ही कार्यों के अंदर पॉजिटिव इंडिकेशंस रहेंगे। तो वहीं जो 16 सितंबर के बाद से लगभग 6-7 दिनों का समय अंतराल है, यहाँ पर कुटुंबीजनों के साथ में कोई भी विवाद चल रहा था उसको सुलझाने की ओर अगर आप जाना चाह रहे हैं तब भी इस समय को आप उपयुक्त मानकर चलिएगा। ये एक बेहद अच्छी स्थिति। तो वहीं शेयर मार्केट में मैं पंचम की स्थितियों पर भी गौर कर रहा हूं, सेकंड हाउस के साथ में भी कह रहा हूं कि अगर आप ऐसा किसी भी निवेश की ओर जाते हैं, लंबे समय के सरोकार रखते हैं, पॉजिटिव अप्रोच आपके लिए बनी रहेगी।
तो वहीं थर्ड हाउस में 16 और 17 सितंबर ऐसी तारीख है कि जहां पर आपके पराक्रम में वृद्धि रहेगी। मन से कई बार जो स्थितियां निकल कर आती है और कहती है कि इस काम को तो कर ही देना चाहिए और यहां से मुझे लंबे समय तक भाग्य का सहयोग रहेगा, इन दो दिनों में कोई भी अवसर आता है तो आप उसको हाथ से नहीं जाने दें। चंद्र मंगल की जो ये एक तरह से दृष्टि संबंध की स्थितियां रहेंगी, भाग्य पराक्रम, पराक्रम भाग्य की पोजीशंस बढ़ोतरी की ओर ही लेकर जा रही है। तो वहीं चतुर्थेश की स्थितियां आप देखें, यानी कि सुखेश की स्थितियां यहाँ भाग्य भाव के साथ में जुड़ी हुई है। इसी वजह से जो मानसिक सुख की स्थितियां होती है उसमें थोड़ी सी कमी रहेगी। 9 सितंबर से 30 सितंबर तक के अंतराल के भीतर तो वहां पर ज्यादा कमी आ सकती है, किंतु अगर आप वाहन संबंधी कामकाज के साथ में जुड़े हुए हैं, एग्रीकल्चर संबंधी कामकाज के साथ में जुड़े हुए हैं, कंस्ट्रक्शन में जो कमीशनिंग और ब्रोकरेज संबंधी जो कामकाज चलते हैं वहां पर भी आपके लिए भाग्य का सार्थक सहयोग इस पूरे ही माह में और उसमें भी 1 से 9 सितंबर तक एक पॉजिटिव अप्रोच में बना रहेगा। वहीं महत्वाकांक्षाओं के ऊपर आप नियंत्रण स्थापित करके चलिएगा, ये आपसे एक निवेदन है। मित्रों के साथ में और भाइयों के साथ में संबंधों में कोई भी अधिकार या डोमिनेट करने वाली पोजीशन को आप सामने नहीं लेकर आए, ये भी जानना होगा। महत्वाकांक्षाओं पर नियंत्रण इस वजह से भी आवश्यक है कि उसके वशीभूत होकर हम कई बार गलत निर्णय को जीवन में जगह देने वाले हो जाते हैं, उससे भी आपको बचना चाहिए। किंतु कॉर्पोरेट कल्चर के अंदर ये समय जो आपका अनुभव है और जो आपने लॉयल पोजीशंस को क्रिएट किया है उसके आधार पर प्रमोशन की ओर भी लेकर जा सकता है, ऐसी पूर्ण रूप से संभावनाएं नजर आ रही हैं। तो वहीं अगर मैं वाहन संबंधी स्थितियों की बात करता हूं, अगर आप कॉमर्शियल व्हीकल के किसी भी कामकाज के साथ में जुड़े हुए हैं, स्वयं के लिए कोई भी वाहन आप खरीदना चाहते हैं, वहां पर भी बेटर प्रोस्पेक्ट्स आपके लिए अवेलेबल रहेंगे। सर्विस इंडस्ट्री के साथ में जुड़े हुए जो भी कार्य विशेष होते हैं वहां पर भी आप स्वयं के लिए भाग्य के अच्छे संकेत देख पाएंगे। इसके अलावा एक और तथ्यात्मक स्थिति जिसको समझने की आवश्यकता पूर्णकालिक स्तर के ऊपर है, एग्रीकल्चर संबंधी कामकाज में नवाचार करना या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के साथ में तकनीक संबंधी जो भी कामकाज होते हैं नेटिव के साथ में जुड़कर, यानी कि जो आपकी एक तरह से पैतृक जगह रही है वहां से जुड़कर किसी कामकाज की शुरुआत करनी है। जैसे कि वर्क फ्रॉम होम के साथ में व्यक्ति चलता है, आउटसोर्सिंग कहीं से भी बैठकर किसी भी तरीके से की जा सकती है, किसी व्यक्ति को उस तरह से सर्विसेज भी दी जा सकती है। ऐसे कार्य की शुरुआत के अंदर पॉजिटिविटी रहेगी, किंतु माता के साथ संबंधों के अंदर कहीं भी छोटी छोटी बातों को लेकर तनाव नहीं निकले, इस बात पर भी आप विशेष तौर पर गौर कीजिएगा।
पंचम भाव, यहाँ आप देखें कि बृहस्पति और केतु की युति संगत स्थितियां हैं। केतु यहाँ 23 सितंबर के बाद में परिवर्तित होकर वृश्चिक में प्रवेश करेंगे, तो 23 से 30 सितंबर तक का जो समय अंतराल है वो चतुर्थ भाव के साथ में भी अगर एक चर्चा में और करूं तो आपको प्रत्येक स्तर के साथ में लालायित करने वाला होगा, बहुत ज्यादा जड़ों के साथ में जोड़ने की ओर आपको लेकर जाने वाला होगा। किंतु जो ये 23 दिनों तक बृहस्पति केतु की युति संगत यहाँ पंचम में बनी हुई है, एजुकेशन की लाइफ को लेकर आप लंबे समय से चिंतित थे, वहां पर सॉल्यूशंस की पोजीशन आ सकती है। आकस्मिक धन लाभ के क्षेत्र विशेष के अंदर वृद्धि रहेगी। शेयर मार्केट के अंदर निवेश लाभप्रद हो सकता है। टेंडर संबंधी वक्त में भी आप भाग्य आजमाना चाहते हैं तो वहां पर भी प्रोस्पेक्ट्स के अंदर एक बेटर वे रहेगा आपके लिए। वहीं अगर जिन भी महिलाओं ने फैमिली वे की तरफ जाना तय कर रखा है और आप इनिशियल 12 टू 16 वीक्स की पोजीशन के अंदर हैं, ये ध्यान रखिएगा और मेरा निवेदन मानिएगा कि आप ट्रैवलिंग को अवॉइड करके चलें। शुरुआती 23 दिनों के लिए कम से कम ट्रैवलिंग की ओर आप जाएं। वहीं संतान पक्ष के साथ में जहां पर भी दिक्कतें और दुविधाएं थी, छोटी छोटी बातों को लेकर मन मुटाव सामने आ रहे थे, वहां पर भी इमेंस पॉजिटिव अप्रोच आपके लिए बनी रहेगी। जुड़ाव फिर से स्थापित हो सकता है। क्षमताओं में 13 सितंबर के बाद में वृद्धि है। व्यक्ति कई बार आलस्य के साथ में होता है, किंतु कई बार अपनी क्षमताओं को पहचानता है और कहता है कि नहीं, मैं प्रत्येक कार्य को पूर्ण करके ही दम लूंगा। ये ताकत आपके साथ में यहाँ पंचम भाव के साथ में मौजूद है। वहीं एजुकेशनल लाइफ के अंदर आपके लिए जो बाधाएं थी वो तो हटेंगी ही, हायर एजुकेशन की तरफ भी आप जाना चाहते हैं और उसमें भी जब मैं उच्च शिक्षा की बात करूंगा तो बृहस्पति के इस पांचवी दृष्टि के भी संबंध साथ में जुड़े होंगे। उसी आधार पर आप तयशुदा तौर पर यह मानकर चलिएगा कि इस समय हायर एजुकेशन में भी बेटर प्रोस्पेक्ट्स आपको दे सकता है। वहीं सिक्स्थ हाउस में शनिदेव, यह निवेदन है आपसे कि 1 से 29 सितंबर तक वायु जनित विकारों से स्वयं को बहुत ज्यादा सावधान रखकर आप चलने वाले रहें। प्रथम दृष्टिगोचर स्थिति यह है तो वहीं पर जो शत्रु लंबे समय से आपको परेशान कर रहे थे वहां पर तो एक नियंत्रण स्थापित रहेगा, किंतु ये जरूर ध्यान रखा जाए कि कोई भी व्यक्ति किसी भी तरीके का दुराव हमारे प्रति पाल लेता है तो आगे जाकर वो कामकाजी जीवन में, व्यापारिक जीवन में दिक्कत दे सकता है, उसका जरूर ख्याल रखें। किसी भी तरीके का ऋण अगर आपको व्यापारिक वृद्धि में लेना है, आप कंस्ट्रक्शन संबंधी वर्क के साथ में, इंडस्ट्रियल वर्क के साथ में जुड़ाव रखते हैं, या कोई भी ऐसा कार्य क्षेत्र है जहां एक बहुत लंबे समय की नींव लगती है, ऐसे सारे ही कार्यों के अंदर आपके लिए बेटर प्रोस्पेक्ट सामने रहेंगे इस माह के भीतर। तो वहीं सप्तमेश भी आप देखें कि स्वयं से द्वादश होकर षष्ठ भाव में विराजमान है, तो जो गृहस्थ जीवन है, वहां छोटी छोटी बातों से जो परेशानियां निकल कर आती है उससे सावधान रहें। सूर्यदेव की सातवीं दृष्टि भी सप्तम भाव के ऊपर है। व्यक्ति छोटी सी बात को अपने ईगो के ऊपर ले लेता है, उससे फ्रस्ट्रेशन बढ़ाता चला जाता है और जो भी क्यूमुलेटिव फ्रस्ट्रेशन है, क्यूमुलेटिव फ्रस्ट्रेशन का अर्थ यह है कि ऑफिस के साथ में चल रही फ्रस्ट्रेशन, मित्रों के साथ में चल रही फ्रस्ट्रेशन, कोई कार्य होना था वो पूरा नहीं हो पाया, वो सारी ही फ्रस्ट्रेशन क्यूमुलेट हुई और गृहस्थ जीवन के साथ में वो खेस के रूप में निकलने लगी। उससे भी आपको इस माह में बचना चाहिए। सेग्रीगेशन की रिक्वायरमेंट पर एस्पेक्ट के ऊपर रहेगी। तो वहीं अगर आप व्यापारिक जीवन में, जैसा मैंने आपको बताया, ऋण लेना चाहते हैं, स्थायित्व की नींव के साथ में ऋण लेना चाहते हैं, वृद्धि है। कंस्ट्रक्शन और इंडस्ट्रियल वर्क के साथ में भी आपके लिए पॉजिटिव इंडिकेशंस शुरुआती सोलह दिनों के भीतर बहुत अच्छे से बनने वाले रहेंगे। मैं यहाँ इनकार नहीं कर रहा हूं। व्यापारिक साझेदारियों में ये वक्त संभल कर चलने का रहेगा। इस बात को मूल मंत्र की तरह अपने साथ में लेकर चलिए। किसी भी तरीके का धोखा सामने निकल कर नहीं आए, हमें वहां गौर करना होगा। तो वहीं अष्टमेश की स्थिति आप देखते हैं तो ये पंचम में जुड़ी रहेगी। आपने किसी भी हिडन टैलेंट के ऊपर लंबे समय तक खुद को इवॉल्व किया है, एजुकेट किया है, सीखने का प्रयास किया है और उसके साथ में आप जीवन को एक नई धारा और एक दिशा देना चाह रहे हैं, तब भी मैं आपको अटूट विश्वास के साथ में कह सकता हूं कि ये समय आपके हिडन टैलेंट को सामने लेकर आ सकता है और निखारने की तरफ आप प्रयत्नशील रहिएगा। मेटल संबंधी कामकाज में वृद्धि बनी रहेगी। विदेश संबंधी शिक्षा ग्रहण करने की तरफ आप गए थे, यानी कि विदेश में किसी कोर्स की तरफ आपका जाना हुआ, अभी लंबे समय से कुछ दिक्कतें और परेशानी आई, बृहस्पति की ये स्थितियां आपके लिए सॉल्यूशन की पोजीशंस को लेकर आने वाली हो सकती है, इसको भी आप नोट करके चलिएगा। तो वहीं अष्टम के अधिपति का पंचम के साथ में जुड़ाव है। लंबे समय से कोई भी रुपए और पैसे आपके लिए अटके हुए थे, वहां पर भी क्लैरिटी के इंडिकेशंस आपको मिल सकते हैं। वहीं भाग्य भाव में आप देखिए, भाग्य का सहयोग बहुत अच्छे से बना हुआ है इस महीने के अंदर। भाग्य के साथ में कर्मशील रहना, प्रत्येक क्षण खुद को ये याद दिलाकर चलना कि जो मेरी ताकत है मैं उसके साथ में ही गतिमान रहूंगा और बहुत कुछ अचीव करता चला जाऊंगा। मंगल की ये प्रवृत्तियां आपको वो सारी ही पोजीशंस दिखाने का कार्य कर रही है। आध्यात्मिक चेतनाओं में वृद्धि रहेगी, किंतु 9 से 30 सितंबर के मध्य भौतिकता और ऐसे अनर्गल खर्चे हावी हो सकते हैं जिनकी आवश्यकता अभी भी नहीं है। अनर्गल खर्चों का अर्थ यही नहीं है कि हम मित्रों के साथ में, पारिवारिक जनों के साथ में खर्चे बढ़ाएं। किसी व्यक्ति से हम फैसिनेट हुए, तकनीक संबंधी कोई भी वस्तु को देखा और लगा कि ये हमारे पास में भी होनी चाहिए, वो फैसिनेशन डिटर्मिनेशन के अंदर बदल जाती है और वहीं से परेशानियां सामने आने लगती है। मेरा निवेदन है कि ऐसी सारी ही फैसिनेशन से आप बचकर चलें इस माह में। हायर एजुकेशन में टेक्निकल फील्ड के साथ में आपका जुड़ाव और हस्तक्षेप रहा है, तो यहाँ पॉजिटिव इंडिकेशंस मौजूद रहेंगे, इससे हम बिल्कुल भी इनकार नहीं कर रहे हैं आपके लिए। एक बात और ध्यान रखिएगा कि अनुभव जो अभी तक प्रत्येक कार्य के साथ में मिला है, भले ही व्यापार हो या नौकरी, उसको आगे रखें। कई बार व्यक्ति को ये सारी बातें नोट करके रखनी होती है जब भी वो अपने कार्य जीवन की तरफ जाए और ऐसे मंत्रों को याद करता चला जाए कि मुझे यहाँ अपने अनुभव को हावी रखना है, यहाँ जो कंटेम्प्रेरी पोजीशंस के अंदर डिसीजन लेने हैं उसको हावी नहीं रखना है, तो हम बहुत अच्छे से पोजीशंस को सेग्रीगेट भी कर पाते हैं, क्योंकि मंगल तीव्रगामी ग्रह हैं और अग्नि कारक प्रधान एक तरह से स्थितियों को लिए हुए होते हैं। अब चर्चा कर्म भाव की। कर्म भाव जो कि उत्तरोत्तर बलि केंद्र है, कर्म भाव जो कि इच्छा शक्ति की स्थितियों को दिखाता है, तो यहाँ कर्मेश व्यय भाव में विराजमान रहेंगे। कर्म का व्यय इस माह आपके लिए बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ है, प्रथम स्थिति तो ये। और वहीं पर जो प्रबंधन है वहां पर भी आपके लिए थोड़े से डिस्ट्रैक्शंस सामने आ सकते हैं। आपका जो सेल्फ डिसिप्लिन रहा है, सेल्फ मैनेजमेंट रहा है, ओवर कॉन्फिडेंट वहां पर नहीं रहें, खुद को रीचेक करते रहें। मैनेजमेंट की किसी बहुत मेजर पोजीशन के साथ में आप चले हैं, कोई भी कॉन्स्पिरेसी क्रिएट होने वाली कैलकुलेशन सामने नहीं आए, वहां से आपको सावधान रहकर चलना होगा। मैंने आपको पहले भी कहा था कि जॉब में आप चेंज करना चाहते हैं तो कर्म का व्यय वहां पर वैसे भी ज्यादा बढ़ता है और ये कर्म के व्यय की स्थितियां ही आपके लिए यहां पर संलग्न है। इच्छा शक्ति का अभाव दूर दूर तक भी आपके लिए नहीं है, ये एक बात। तो वहीं विदेश संबंधी कार्यों में या विदेश में रहकर अपनी आप जॉब कर रहे हैं, खुद को संकुचित मत कीजिएगा। जितना खुद को एक्सप्लोर करके चल सकते हैं, जितनी ताकत के साथ में चल सकते हैं, उसके साथ में ही आप चलने का प्रयास करें। अब एक महत्वपूर्ण बात रहती है वर्किंग एक्सपर्टीज, जो भी टेंथ हाउस के साथ में हम देखते हैं, यहाँ आपकी वर्किंग एक्सपर्टीज को खर्च करने का समय है। इसको समझने की दरकार बहुत गहरे से है। मान लीजिए आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के साथ में, मान लीजिए आप रिसर्च एनालिसिस के साथ में, या बिजनेस की बहुत इन डेप्थ जो पोजीशंस होती है वहां पर आपका जुड़ाव है, आपने वहां अनुभव हासिल किया है और अब उस अनुभव को दिखाने की आवश्यकता है, तो वहां आप बिल्कुल भी संकुचित खुद को मत कीजिएगा। रफ्तार के साथ में चलाना परिणामों को सामने रखने वाला रहेगा। एकादश भाव में जो राहु हैं तेईस सितंबर तक यहीं विराजमान, इसी वजह से जो सर्वांगीण लाभ है उसकी तरह आप बहुत ज्यादा आकर्षित रहेंगे। लगेगा कि जो भी स्थितियां हासिल करनी है वो तीव्रगामी स्तर पर करता हूं, किंतु वहीं पेशेंस की रिक्वायरमेंट आपको है। 16-17 सितंबर को तो बहुत ज्यादा पेशेंस रखकर चलिएगा। वहीं राहु जब ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर के बाद से कर्म में प्रवेश करेंगे, तेईस सितंबर से 30 सितंबर के अंतराल तक अपने जो कामकाज हैं वहां कंफ्यूजन से दूर रखिएगा। अक्टूबर की चर्चा हम बाद में करेंगे अगले माह के अंतराल में, किंतु यहां पर भी आप खुद को भ्रम से जितना दूर रखेंगे उतना बेहतर है। सर्वांगीण लाभ से लालायित होने के स्तर से आपको बचना चाहिए। वहीं द्वादश के शुक्र व्यक्ति के लिए फाइनेंशियल पोजीशंस को इंस्टेंट फ्लो के साथ में लेकर आने वाले हो जाते हैं, किंतु यहीं पर व्यक्ति खर्चों के साथ में बहुत ज्यादा चलता है, अनर्गल खर्चों के साथ में खुद को लेकर चलने वाला होता है, उससे आपको बचना होगा। और वहीं किसी अन्य शहर आदि के अंदर रह रहे हैं तो पारिवारिक चिंताएं आपको थोड़ा सा ज्यादा सताने का कार्य कर सकती है। पिता के स्वास्थ्य का भी इस माह आप ख्याल रखकर चलिएगा, ये भी आपसे निवेदन है। कोर्ट कचहरी संबंधित कोई भी मामला चल रहे थे तो वहां पर भी बहुत ज्यादा उत्तेजित होने से आपको बचना चाहिए। तो ये था 1 सितंबर से 30 सितंबर 2020 तक का दैनिक राशिफल। हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ में बारंबार आपके सम्मुख हाजिर और उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।